नमस्कार दोस्तों जैहिन आप सभी लोग का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है अगर आप हमारे चैनल पर अभी नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो पसंद आए तो लाइक प्लीज अवस्य करिए आज बात करते हैं आर्नो फिटेड लोकों में जो हमारी आजली कंट्रोल सरकीट है उसके बारे में आपको पता है जो आर्नो फिटेड लोकों होते हैं उसमें जो पांच आजलिया हैं ये डारेक्ट आर्नो के साथ चलती हैं MPH, MVSL1, MVSL2, MVSI1 और MVSI2 और 6 आगजल्लियां जिसमें कि तीन कंप्रेसर की हैं और तीन ब्लोवर की हैं ये छे आगजल्ली हमारे BLK को जब हम आपरेट करेंगे यानि जब BLCP को आपरेट करेंगे तो तीनों कंप्रेसर के कांटेक्टर C101, C102, C103 पिकप होंगे और जब BLVMT क हमान करेंगे तो हमारे तीन ब्लोवर, MVRH, MV, MT1 और MV2 के कांटेक्टर हमारे पिकप होंगे तो आज इस सर्किट में देखते हैं कि किस तरह उन सम्में सप्लाई जा रही है ये आगजल्ली कंट्रोल सर्किट को CCA, FEUD से सुरच्छा प्रदान की गई है शुरवात में जब त ये C101, C102 और C103 ये तीनों NCI लगे होता है और इस रास्ते से हमारी Q19 Relay इनरजाईज बनी रहती है जब ये Q19 Relay इनरजाईज रहती है उस समय ये Q19 का नार्मली ओपन इंटरलाग जो यहाँ पे लगा हुआ है ये बंद रहेगा जिसके माध्यम से हमारे Vule 1, Vule 2 और Vule 3 इन तीनों को सप्लाई मिलती रहेगी ये जो Vule होता है ये हमारे कंप्रेसर के Head और Delivery Line में जो इनरवी लगा है उसके बीच में लगा होता है तो ये Vule जब तक इनरजाईज रहेगा तब तक सिलेंडर Head और इनरवी के बीच की हवा को वाइमंडल से जोड़े रहेगा जिसस से जब भी हमारा कंप्रेसर इस्टार्ट होगा वो बिना लोड के इस्टार्ट हो जाएगा जब हम डीजे लगाएंगे तो डीजे लगने पर यह डीजे का नार्मली ओपिन इंटरलाग बंद हुआ सप्लाइस रास्ते से नीचे आई और सी एकसो अठारा चुकि डीजे लगन सप्लाइ आएगी नीचे और Q100 के NCI से होता हुआ Q100 रिले हमारी इनर्जाइज हो जाती है जब यह Q100 रिले इनर्जाइज हो जाती है तो अपने रजिस्टेंस RQ30 के माध्यम से इसको करेंट मिलने लगता है और यह Q100 का नार्मली क्लोज इंटरलाग जो बंद था इस तरफ पर Q100 का देखें लगा हुआ है नार्मली उपन इंटरलाग और एक यहां पर लगा हुआ है यानि एक कंप्रेसर के कांटेक्टर के ऊपर लगा हुआ है एक ब्लोवर के कांटेक्टर के ऊपर अब जब हम BLCP को आन करेंगे जैसे हिम BLCP को आन करेंगे यह सप्लाइ आए यह से नीचे बीच में RGCP लगा हुआ है जिसकी सेटिंग आठ केजी पर सीयम इसको एर पे कटिन होती है और साथे 9 केजी पर सीयम स्को एर पे cut out होती है तो शुरुवात में चुकी pressure नहीं है MR का इसलिए RGCP अभी cut in position में रहेगी और supply ऐसे कि 100 के normally open interlock से होता हुआ अगर HCP की position एक या एक दो या एक तीन या एक दो तीन अगर है तो इस रास्ते से हमारा C101 में supply पहुंच जाएगी साथ ही HCP की position दो या एक दो या एक दो तीन या दो तीन पे है तो C102 में भी supply पहुंच जाएगी इन दोनों में जैसे ही supply पहुंचेगी Q119 के उपर जो इस C101 और C102 का normally close बंद था ये वापस खुल जाएगा और जब ये वापस यहाँ पे ये खुल जाएगे दोनों तब हमारी Q119 की supply कट जाएगी Q119 की जब supply कटेगी तो Q119 का जो normally open यहाँ पे ये बंद था Q119 के pick up होने के कारण वो क्या होगा वो खुलेगा लेकिन चुकि Q119 में 5 सेकेंड का time lag है तो ये interlock कितनी देर बाद हटेगा 5 सेकेंड बाद यानि view की supply जो ये तीनों view हमारे नीचे दिये हुए है इन view की supply हमारी 5 सेकेंड बाद कटेगी मतलब compressor के start होने के बाद भी compressor हमारा 5 सेकेंड बाद loading करेगा क्योंकि wheel द्वारा वो जो हवा भर रहा है compressor वो वाई मंडल में निकलता रहेगा C103 के उपर देखिए Q119 का NCI लगा हुआ है तो जब 5 सेकेंड बाद Q119 de-energize हो जाएगा तब यह Q119 का NCI लगेगा C103 पर और अगर switch की position HCP की 3, 1, 3, 2, 3 या 1, 2, 3 है तो C103 में भी supply पहुँचेगी इस तरह हमारे तीनों blower चल जाएंगे और हमारे ये व्यूल और V119 वाली ये रास्ता हमारा ये बंद हो जाएगा अब जब MR pressure हमारा बढ़ता बढ़ता साड़े 9 kg पर CM2 पहुच जाएगा उस समय हमारा RGCP कटाउट करेगा और RGCP यहां से रास्ता बंद हो जाएगा और ये कटाउट इस्तिती में इधर जाके वीड को supply दे देगा वीड क्या होता है एलेक्टो वाल्फार आटो ड्रेन MR1 और MR2 के उपर आटो ड्रेन वाल्फ लगे हैं वहां से हमारा आटो ड्रेन वाल्फ इनरजाईज होगा और वहां से नमी को निकालेगा चुकी C101, C102, C103 के उपर जो supply RGCP के कटिन के माध्यम से आ रही थी वो कट गई इसलिए ये तीनों कंप्रेसर के कांटेक्टर खुल जाएंगे और वापस Q119 को सप्लाई मिलना स्टार्ट हो जाएगा जिससे व्यूल को सप्लाई मिलना स्टार्ट हो जाएगा इस तरह ये पिक्रिया बार-बार चलती रहती है इसमें ध्यान देने वाली चीज़ ये है RGCP के कटाउट में जब वीड को सप्लाई मिली तब भी ये दो सेकंड के लिए मुएस्चर को बाहर निकाला आटो ड्रेन वाल से और जब RGCP कटिन में जाएगी और वीड की सप्लाई कटेगी तो भी ये दो सेकंड के लिए मुएस्चर हवा में ड्रेन करेगा इसके बगल में देखे एक BLCPD का भी कनेक्शन दिया हुआ है तो जब हमारा BLCPA खराब है या RGCP खराब है तो हम BLCPD को आन करके भी कंप्रेसर की सरकिट को पूरा करके कंप्रेसर को चला सकते हैं ये तो हुआ कंप्रेसर को कंट्रोल कैसे किया जाएगा अब देखिए ब्लोवर कैसे कंट्रोल हो रहा है उपर से जो सप्लाई आ रही है जैसे ये BLVMT हम आन करेंगे यहां से ये रास्ता बैठेगा और चूकी Q100 डिले पहले से ही इनर्जाइज थी तो नार्मली ओपन ये बंद रहेगा और सप्लाई हमारी 107 में चली जाएगी अगर HVRH की पोजिशन एक या तीन पर है तो तो C107 में सप्लाई पहुँचेगी जिसके कारण C107 का नार्मली ओपन ये QTD 105 पे क्लोज होगा और QTD 105 को भी यहां से सप्लाई मिलने लगेगी साथ ही साथ C107 का नार्मली ओपन इंटरलाग यहां उपर देखिए कि 100 के उपर भी लगा हुआ है यह भी इंटरलाग यहां से ऐसे बंद हो जाएगा जब QTD 105 इनर्जाईज होगा इसमें 5 सेकंड का टाइम डिले है तो यह QTD का 105 नार्मली ओपन यह यहां बंद होगा C105 के उपर और HVMT1 की पोजिसन अगर एक और तीन पे कहीं है तो C105 को सप्लाई मिलेगी जिससे हमारा कांटेक्टर C105 क्लोज हो जाएगा और हमारा HVMT1 चलेगा C105 के क्लोज होने से इसका नार्मली ओपन इंटरलाग QTD 105 के बगल में है वो भी लग जाएगा यहनि दोनों रास्तों से C105 को सप्लाई मिलेगी साथी साथ QTD 106 को भी सप्लाई मिलेगी QTD 106 में भी चुकि 5 सेकंड का टाइम डिले है तो अगले 5 सेकंड बाद QTD 106 का नार्मली ओपन इंटरलाग C106 पे जो लगा है वो क्लोज होगा और HVMT2 की चाहे एक या तीन पोजिशन पर होने पर C106 में सप्लाई पहुचेगी और ये भी पिकप हो जाएगा जिसके कारण QTD 106 के पैलेल में लगा हुआ C106 का नार्मली ओपन इंटरलाग भी बंद होगा और C106 कांटेक्टर को उपर से QTD 106 के नार्मली ओपन और C106 के नार्मली ओपन की दोनों क्लोज हो चुके हैं उनसे सप्लाई मिलना स्टार्ट हो जाएगी जब MPJ को फारवर्ड करेंगे तो ये MPJ का जो नार्मली ओपन इंटरलाग लगा हुआ है ये कांटेक्ट ये भी लग जाएगा इधर से भी सप्लाई नीचे की तरफ आएगी और जैसे ही लगेगा और इधर से भी सप्लाई मिलना स्टार्ट हो जाएगा यहां जी आर एक से बत्तिस के बगल में C107 का नार्मली ओपन इंटरलाग क्यों लगाया गया है दूसरा C105 के उपर QTD 105 के साथ साथ C105 का NOI क्यों लगा था तीसरा C106 के उपर QTD 106 और C106 का NOI क्यों लगा हुआ था तो जो यह QTD के बगल जो कांटेक्टर के NOI लगे हैं यह इसलिए लगाए गये हैं क्योंकि कभी कभी क्या होता है यह QTD 105 का NOI या QTD 106 का NOI चैटरिंग करता है अगर QTD 105 यह चैटरिंग कर रहा है और C105 का NOI यह ना लगाया गया होता और सप्लाई केवल QTD 105 के थू जा रही थी तो QTD 105 में चैटरिंग होने पर C105 के सप्लाई बार बार कटती जिससे की यह MVMT1 का कांटेक्टर बार बार खुलता और बंद होता चैटरिंग करता जिससे हमारी आज़ली खराब हो सकती थी इससे बचने के लिए C105 का भी एक NOI लगा दिया गया कि जब एक बार हमारा C105 कांटेक्टर लग जाए तो इसकी सप्लाई लगातार बनी रहे QTD105 अगर चैटरिंग कर रहा है तो भी कोई फरक ना पड़े सेम लाजिक यहां QTD106 के NOI और C106 के NOI के लिए भी लागू है अब यहां पर जो बात हो रहे थी कि GR1 से 32 के बगल यह C107 का क्यों लगाया गया है आरनो के लोकों में यदि हमने BLV MT आन करना हम भूल गये हैं और हमने गाड़ी चला दी तो जब गाड़ी चलाएंगे यानि MPJ को डारेक्शन देंगे तो MPJ का यह इंटरलाग बैठेगा और जैसे ही MP से हम नाच लेंगे GR1 से 32 वाला इंटरलाग बैठेगा Q100 हमारा पहले से इनरजाईज है तो इस रास्ते से होते हुए C107 कोयल हमारी इनरजाईज होगी और C107 कांटेक्टर लग जाएगा जिसके कारण यह C107 का NOI भी लग जाएगा उसके बाद क्रमसह QTD105 के बाद C105 फिर QTD106 के बाद C106 तीनों ब्लोवर के कांटेक्टर लग जाएगे और ब्लोवर चलना इस्टार्ट हो गया अब अगर मान लिया हम नाच बढ़ा रहे हैं तो यह GR का जो कैम कांटेक्टर है यह एक नाच से दूसरे नाच पे आने पे 0.4 से 0.5 सेकंड ले ले लेता है तो जब 0.4 से 0.5 सेकंड ले रहा है तो उतनी देर के लिए यह इंटरलाग खुल जाएगा और नीचे ब्लोवर में जो सप्लाई आ रही है वो थोड़ी देर के लिए कट जायती जिसके कारल आग जल्लियों को हमारे नुकसान पहुँच सकता था इसी के लिए बाइपास में C107 का यह इनवाई लगाया गया है कि जब एक बार ब्लोवर चल जाए तो उसके बाद यदि हम नाग बढ़ाते हैं घटाते हैं तो भी लगातार सप्लाई उसको मिलती रहे यहाँ पर देखिए एक यह लिखा हुआ है CCLSA 6A और फिर वहाँ से जा रही है सप्लाई टू सिग्नलिंग कंट्रोल सर्किट तो आपको पता होगा CCA के थू सप्लाई आगे आती है और अगर MPJ रिवर्स या फारवर्ड में है तो उसके बाद सप्लाई CCLSA के थू हमारी कह नहां चली जाती है आटो फ्लेशर लाइट में क्योंकि आटो फ्लेशर लाइट हमारा तभी काम करेगा जब हमारा रिवर्सर फारवर्ड या रिवर्स में हूँ कम्प्रेशर में देखिए यदि हमने SCP की पोजीशन 3 पे रखी है तो जब 3 पे करेंगे तो ना ही C101 के उपर SCP के 3 नंबर का पोजीशन है ना C102 के उपर 3 नंबर का पोजीशन है केवल C103 के उपर ही 3 का पोजीशन है और उसके उपर भी Q110 का नार्मली क्लोज इंट्रलाक लगा हुआ है तो जब 101, 102 हमारी पिक अप नहीं हो पाएंगी तो ये दोनों नार्मली क्लोज लगी रहेंगी और अगर 103 का ये जो तीन नंबर का स्विच है जो की Q19 के पैलेल में लगाया गया है अगर ये ना लगा होता तो C103 भी ना क्लोज होता और C103 का भी NCI लगा रहत जिससे Q19 लगातार इनरजाईज बनी रहती और ये Q19 का NCI खुला रहता तो हमारा C103 कैसे बंद हो पाता जबकि हम HCP को तीन पे करके तीन नंबर वाला कंप्रेसर चलाना चाह रहे हैं इसलिए Q19 के NCI के बगल में ये HCP के स्विच का तीन नंबर का पोजिशन दिया हुआ ह उम्मीद करते हैं दोस्तों ये सर्किट आप लोग के समझ में आई होगी कमेंट बाक्स में बताईएगा अगर कोई कंफ्यूजन होगा तो दुबारह इस सर्किट को बता दिया जाएगा थैंक यू